Hello Guys, आज की स्टूडियो में गाइज बात करने वाले हैं मेन डिफरेंस के बारे में जो कि ये MODULES में होता है। गाइज ये जो मॉड्यूल है ये आप सभी को पता भी होगा कि आखिर कौन कौन से मॉड्यूल किसमें यूज किए जाते हैं, लेकिन कंफ्यूजन यहाँ पे हो जाती है जब भी आप मार्केट में या फिर online कहीं से भी परचेज करते हैं इनको, तो आखिर हमें जो है कौन से वाला परचेज करना है। गाइज देखने में बिल्कुल सेम लगते हैं, लेकिन जो इनका मॉडल नंबर है वो चेंज होता है, जिसकी वजह से आप जो है इनमें डिफरेंस कर सकते हैं। लेकिन गाइज यहाँ पे जो आपको काफ़ी सारी चीज़ें इसमें बताने वाला हूँ कि आखिर आपको ये जो है खरीदने चाहिए या फिर नहीं खरीदने चाहिए, आखिर आपको कौन सा खरीदना चाहिए, रिक्वायरमेंट आपकी किसकी है, और आपने गलत परचेज कर लिया तो आपको दिक्कत होगी काफ़ी ज़्यादा, और अगर आपने सही परचेज कर लिया तो, तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। तो इस वीडियो में मैं आपको जो है काफ़ी सारी चीज़ें बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले गाइज आपको जो है यहीं पर ही बताना है, वीडियो देखनी नहीं है आगे, यहीं पर ही ये बताना है आपको कि आखिर कौन सा मॉड्यूल कौन से वाला है, ठीक है। लेकिन वीडियो पूरी नहीं देखना अभी, अभी रुक जाओ एक मिनट के लिए। अभी मुझे आपको ये बताना है वीडियो रोकने के बाद कि आप ये बताओ कि स्टेप अप कौन सा है इसमें से और Step down कौन सा है इसमें से। फर्स्ट नंबर वाला स्टेप अप है या फिर सेकंड नंबर वाला स्टेप अप है या फिर Step down है। मतलब आप समझ ही रहे होंगे, एक तो वोल्टेज को बूस्ट करता है और एक बिल्कुल रिवर्स कर देता है, मतलब कम कर देता है वोल्टेज को। तो दोनों ही बातें हैं, तो आपको बताना है कि आखिर ऊपर वाला कौन सा, नीचे वाला कौन सा है। इसको फर्स्ट बोलना आप, इसको सेकंड बोलना, दोनों को ही बताना है आपको कि आखिर कौन सा सही है। जिसका भी कमेंट गाइस सही होगा उसको मैं जो है पिन कर दूंगा यहाँ पे और लाइक भी कर दूंगा, तो इसलिए गाइस कमेंट जरूर से करना, ठीक है। गलत हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, सीख तो जाओगे। चलो यार अब जो है बात करते हैं कि आखिर कौन सा मॉड्यूल कौन सा होने वाला है और जब भी आप परचेज करें तो आखिर कौन सा आपको परचेज इसमें से करना चाहिए। तो गाइज यार चलिए सबसे पहले तो मैं जो है एक मॉड्यूल को हटा देता हूँ यहाँ से। अब फिलहाल ये मॉड्यूल आ गया है हमारा, ये है गाइज यहाँ पे बैक साइड में जैसे ही आप देखेंगे इसके तो आपको लिखा हुआ दिखेगा LM2596। और दूसरे वाला अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ तो दूसरे वाला देखना अभी यहाँ पे, दूसरे वाला है गाइज हमारा यहाँ पे सी ए छह हजार नौ, ठीक है गाइज। तो गाइज यार अभी जो है आपको फ्रंट से तो देखने में बिल्कुल सेम ही लगेंगे, लेकिन इनका जो काम है वो बिल्कुल अलग अलग है। ये जो इनमें आईसी यहाँ पे लगी हुई है ये दोनों बिल्कुल एक दूसरे के अपोजिट हैं, एक तरह से बोल सकते हैं कि अगर ये वाली वोल्टेज बूस्ट करती है तो ये वाली जो है वोल्टेज को कम करती है, ठीक है। चलो यार अब यहाँ पे बात करते हैं, छोटा सा सिंपल एक सोल्यूशन बताता हूँ आपको किस तरह से आपको पता करना है, ठीक है। जो पच्चीस छियानवे है उसको आप हमेशा याद रखना कि ये जो है वोल्टेज को कम करेगा, मतलब ये जो है आपके, आप जब भी सप्लाई दोगे और आपको जो है थ्री वोल्ट चाहिए और आप बारह वोल्ट दे दिए आपने, जैसे बारह वोल्ट की सप्लाई आपने जो है इधर की साइड लगाई, देखो इसमें इनपुट इधर की साइड है, आउटपुट इधर की साइड है, तो आपको जो है यहाँ पे लगानी है कोई भी बैटरी, जैसे आपने लगा दी यहाँ पे जो है नाइन वोल्ट की बैटरी लगा दी। अब आप चाह रहे हैं कि उससे जो है हम जो है तीन वोल्टेज ले लें, तो यहाँ पे जो है आपको क्या करना पड़ेगा, इसको जो है यहाँ पे घुमाना पड़ेगा। जैसे आप इसको घुमाएंगे, सेट करेंगे, तो उसके बाद यहाँ से जो है तीन वोल्ट आपके यहाँ से मिल जाएगी, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो सबसे ज़्यादा गाइस इस वाले को लोग जो है यूज़ नहीं करते हैं, यहाँ पे सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं लोग बूस्ट वाले को।
इसको बूस्ट वाले को लोग यूज़ करते हैं, लेकिन इसको भी यूज़ करते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे जो है आप छो, छोटा सा एक जो है सिंपल सा था, इधर से आपने वोल्टेज दी नाइन वोल्ट, इधर से आपको थ्री वोल्ट मिल गया, या फिर फोर वोल्ट या फिर फाइव वोल्ट, ठीक है, कम करने के लिए एक तरह से। अब वहीं पे ही दूसरा चेंज हो जाता है। अब दूसरा है यहाँ पे ये वाला, ये है गाइस सी ए छः हज़ार नौ, ये एल एम एक्स एल करके भी आता है, एक्स एल वो तो मॉडल नंबर है, वो आगे का चेंज होता रहता है, पर ये जो फिक्स है, ये पीछे पीछे वाला जो नंबर है इसका छः हज़ार नौ, ये आपका जो है हमेशा एज इट इज ही रहेगा, जैसे इसमें पच्चीस छियानवे है, ठीक है। तो अभी आपको जो है हमेशा ध्यान रखना है, पच्चीस छियानवे जो है आपकी वोल्टेज को कम कर देता है, लेकिन जो आपका छः हज़ार नौ है ये आपकी वोल्टेज को बढ़ा देता है, इंक्रीज कर देता है। जैसे कि आपने जो है इसमें यहाँ पे इनपुट में, इनपुट कहाँ है इसका, ये रहा, जैसे कि आपने इनपुट में इसके इसमें जो है चार वोल्ट दी, और अगर आपको इसमें जो है बारह वोल्ट लेनी है तो आपको जो है यहाँ पे इसको जो है बढ़ाना पड़ेगा, तो ये जो है धीरे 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 करके आपकी इंक्रीज कर देगा, ठीक है। तो उस तरह से यहाँ से आप आउटपुट भी ले सकते हैं, लेकिन गाइस ज़्यादा टाइम के लिए नहीं देता ये, आ, आपके बैटरी के भी ऊपर होता है, सारी चीज़ें होती हैं उसमें, ठीक है। तो उस तरह से इसमें जो है काम होता है। लेकिन यार यहाँ पे जो है ना एक छोटा सा प्रॉब्लम आ जाती है इन दोनों ही MODULES में। ये दोनों क्या करते हैं, दोनों की आईसी जो है, जैसे आपने जो है एक घंटे के लिए इसको जो है यूज़ किया तो आपकी जो आईसी है ना ये ख़राब हो जाएगी, डेड हो जाएगी। मैंने देखा है इसको। तो आपको जो है हमेशा जब भी यूज़ करें तो इसको जो है कुछ लिमिटेड टाइम के लिए यूज़ करें, या फिर कुछ ऐसी जगह यूज़ करें जिससे ये आईसी भी हीट ना हो और आपका जो काम है वो बहुत प्रॉपरली हो जाए, मतलब ज़्यादा लोड इस पर कनेक्ट ना करें। एक तरह से मैं ये बोलना चाह रहा हूँ आपको, ज़्यादा लोड कनेक्ट करोगे तो आईसी जो है जल्दी से डैमेज हो जाएगी, कम लोड कनेक्ट करोगे तो बहुत अच्छे, अच्छी तरीके से जो है काम कर देगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये जो है यहाँ पे वेरिएबल रेजिस्टेंस है इसका, ये भी बहुत ही ईजिली काम कर देता है यहाँ पे। और अगर आपके गाइज ये वाला ख़राब हो गया तो इस पर मैंने ऑलरेडी से वीडियो बनाई हुई है कि आप जो है इस वाले को किस तरह से जो है इसमें सेट कर सकते हैं। तो अगर आपको ये भी सेट करना है तो आप देख सकते हैं, इसको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, ठीक है। तो गाइज आपको जो है यहाँ पे आई होप आपको दोनों ही डिफरेंस में पता चल गए होंगे। गाइज ओनली नंबर का फर्क होता है, लेकिन उससे पहले एक चीज़ और फर्क होता है इसमें, जो कि यहाँ पे आईसी का जो नंबर है वो। चलो मैं थोड़ा जूम करता हूँ और अभी आप देखना कि आईसी का नंबर भी देखना है एक बार। हाँ, अभी आप देखो LM2596, इसके ऊपर जो है ऐसा नहीं है कि पीछे ही दिखा दिखाया जाएगा, ऐसा भी नहीं है। अगर यहाँ से मिट भी जाता है तो आप आईसी के ऊपर जरूर से देख लीजिएगा। ये गाइस पीछे की साइड इसलिए लिखते हैं क्योंकि आईसी पे जल्दी से नहीं देखा जाता हर किसी पे, तो ये जो है पीछे की साइड लिख देते हैं। तो यहाँ पे देखो LM2596, तो इसका मतलब ये जो है वोल्टेज को कम करता है, ठीक है। और यहाँ पे जो है ये सेकंड है, सेकंड है हमारा क्या है ये देखो यहाँ पे, इस पे भी XL6009, यहाँ पे ये होना चाहिए था, या फिर इन्होंने जो है वन नाइन कर दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है उससे, ठीक है। तो इसके बाद जो है आप पीछे की साइड देखोगे तो यहाँ पे भी आपको यही देखने के लिए मिलेगा, ठीक है गाइज, तो ये जो MODULES हैं ये काफ़ी ज़्यादा काम कर रहे हैं आज के टाइम में। और गाइज अगर आपको ये जो MODULES हैं ये अगर आपको परचेज करने हैं तो आप सभी को जैसे कि पता है कि हमने वेबसाइट जो है बनाई हुई है, तो आप वेबसाइट पे भी हमारी विजिट कर लेना, W W dot Electronicsdukaan dot com. आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो आप जो है सीधे जाके जो है इसको डायरेक्ट परचेज भी कर सकते हैं। कंपेयर टू अमेजोन और फ्लिपकार्ट, वहाँ पे जो है काफ़ी ज़्यादा प्राइस होते हैं, हमारी वेबसाइट पे आपको काफ़ी कम प्राइस देखने के लिए मिलने वाले हैं और कैश ऑन डिलीवरी भी ऑन करने वाले हैं हम, तो इसलिए आप जो है बस जाके ज़रूर से विजिट करना। और हो भी सकता है कि कैश ऑन डिलीवरी इतने ऑन भी हो जाए, तो जाओ जाके विजिट करो अगर परचेज़ करना है तो। और भी काफ़ी सारे आइटम्स हैं तो उनको भी जाके आप जो है परचेज़ कर सकते हैं यहाँ पे। तो नेक्स्ट वीडियो में गाइज फिर से मिलने वाले हैं, तो तब तक के लिए चैनल को आप छोटा सा Subscribe कर दो, वीडियो को छोटा सा एक लाइक कर दो।